असलाम वालेकुम दियर स्टूडेंट्स इस उजयर फॉम दा प्लेटफर्म अफ कॉंसेप्ट अकेटमी तूडेंट आज के टॉपिक का टाइटल है साइंटिफिक नोटेशन वेरी सिंपल एंड वेरी इजी टॉपिक यह आप मैथ के कॉर्स में भी आप डिटेल से बढ़ें को एक स्टैफिनिशन को होड़ से समझ लेते हैं तो कोई भी नंबर कोई भी फिगर जो है वो उसको आप साइंटिफिक नोटेशन में बहुत इजी री कनवर्ट कर सकेंगे ठीक है सो फोकस से देखें इस वीडियो को मिलें इंशाला आपको बहुत अच्छे से समझ आ जा स्टूडन्स शूर करते हैं साइंटिफिक नोटेशन जो है सिंपल याद रखें कि साइंटिफिक नोटेशन सिर्फ एक मैथड है किसी भी साइंटिफिक फिगर्स को और साइंटिफिक नंबर्स को लिखने का साइंटिफिक नोटेशन जो है वो एक छोटा सा मैथड है जिस but scientific way to write a large or small number is to express them into some power of 10 is called scientific notation. ठीक है जी? अच्छा, मैं इसको explain करता हूँ यह क्या है? कि बहुत ही सादा simple or scientific way, scientific way है method भी कह सकते हैं, इस चीज़ को हम जो है method भी कह सकते हैं a simple and scientific method to write large or small numbers into, is to express them into some power of 10 is called scientific notation scientific notation क्या है? एक method है, जिसमें हम जो है वो किसी बहुत बड़े नंबर को और बहुत छोटे नंबर को express करते हैं किस form में? सम पावर of 10 में है, इसको हम scientific notation का नाम देते हूँ ठीक है जी? अच्छा अब देखें, ये इसकी standard form लिखी हुई है a into 10 is par n देखें, अभी हमने बात की कि हमने क्या करना है? हमने some power of 10 में convert करना है किसी भी चीज़ को, किसी भी नंबर को some power of 10 देखें, ये जो n है यहाँ पे, ये 10 की कोई ना कोई पावर है 10 यहाँ पे base है और a जो है, वो साथ multiply हो रहा है ठीक है? इस form से परेशान नहीं होना आगे examples करेंगे तो उसमें यह समझ आ जाएगा आपको basically, जो scientific notation है simple इतना याद रखना है, वो एक method है जिसमें हम numbers को power of 10 में जो है, वो describe करते हैं power of 10 में express करते हैं ठीक है, जैसे यह 10 है और इसकी power n लिखी है n से मुराद यहाँ पे 1, 2, 3, 4 so on, कोई भी number हो सकता है ठीक है जी? आच्छा example की तरफ आते हैं, देखें पहली example में, आपके पास लिखा हुआ है कि यह आपके पास एक बहुत बड़ी figure दी गई है यह बहुत बड़ी figure है यह तकरीबन जो है वो 38 करोड, 40 लाख जो है वो लिखा हुआ है, ठीक है 38 करोड, 40 लाख मीटर यह हमारी जमीन का हमारी जमीन से हमारे चान का distance है, ठीक है, distance between moon and the earth ठीक है जी, moon और earth का जो distance है, हमारी जमीन से लेके हमारे चान तक का जो distance है 38 करोड, 40 लाख मीटर है ठीक है, अच्छा यह देखें, इतनी बड़ी रकम है अगर हमें इस रकम को पढ़ना होगा तो हमें जो है, वो कुछ ना कुछ time लगेगा, हम पहले जो है, वो unit space को discuss करेंगे फिर 10 space को discuss करेंगे, जैसे भी है हमें जो है, वो numbers को zeros को count करना पड़ेगा, digits को count करना पड़ेगा, फिर हम उसको पढ़ेंगे ठीक है, तो ऐसी figure को पढ़ने के लिए, ऐसी term को पढ़ने के लिए, ऐसे numbers को पढ़ने के लिए, या ऐसी numbers को लिखने के लिए, हम easy method use करते हैं, जिसको हम scientific notation का नाम देते हैं, अब इस number को हम scientific notation में convert करेंगे, बहुत ही असान method है, आगोर से देखिएगा, अब आपको पता है, कि जिस number में point नहीं होता, उसका point जो है, वो उसके end पे होता है, अब इस point में कोई भी point नहीं है, इसका मतलब इसमें point कहां पे है, इसके end पे है, ठीक है, अच्छा, हमने करना क्या है, हमने just इस point को उठा के, इस point को इसके end से उठा के, हमने जो first number है, यह जो 3 है, हमने इसको, इस point को इस 3 के बाद जो है वो shift करना है क्या करना है हमने हमने इस point को end पे end से उठा के हमने shift कर देना है कहां पे यह 3 के बाद यहां पे देखें यह जो a है a जो है वो यहां पे 1, 2, 3, so on 9 तक कोई भी number हो सकता है ठीक है अच्छा अब देखें हमने इसको 3 के बाद shift करना है अब देखें shift करने का तरीका क्या है हम इसको उठा के यहां से point को यहां से यहां shift करेंगे और center में जितने भी numbers आएंगे जितने numbers आएंगे उतनी 10 की power बन जाएगी ठीक है बहुत असान method देखें जरा किस तरह से 3.84 end पर था point point को उठा के कहां पर लगा दिया 3 के बाद लगा दिया 3.84 आपको पता है कि point के बाद zeros की कोई value नहीं होती इसलिए हम यहां पे zeros नहीं लगाएंगे बस जो non zero digits हैं उनको हम रिसाब लगा दिये 3.84 multiply by 10 raise par 8 10 raise par 8 कैसे आगया देखें जरा point को यहां से यहां shift किया center में number देखें कितनी आ रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 8 नमबर आ रहे थे तो 10 की power 8 बन गई ठीक है तो यह scientific notation एक method है जिसमें हम एक बहुत बहुत बड़ी रकम को एक standard form में लिखते हैं तो यह जो है वो scientific notation बन गई जो है वो इस number को convert करती है clear? अच्छा अगली example पर आते हैं मजीद आपको clear हो जाएगा देखें यह लिखा हुए है 62,750 ठीक है? इसमें भी इसका point कहां पे है? यहां पे है ठीक है? end पे है जिसमें point नहीं होता है, उसमें point कहां पे होता है? end पे होता है, हम इस point को उठा के shift करेंगे, कहां पे? यहां पे shift करेंगे ठीक है जी? अच्छा अब जब ने point को यहां से उठा के जो first non zero digit है focus करें मैं क्या कह रहा हूँ? हमने point को यहां से उठाना है और कहां पे shift करना है? जो first non zero digit से, first non zero digit के बाद ठीक है हम यहां से उठाएंगे पॉइंट को यहां भी शिफ्ट करेंगे अब देखें जरा के हमने पॉइंट को यहां से यहां मूव करवाया तो सेंटर में जितने भी नंबर आएंगे उतनी 10 की पावर बन जाएगी देखें 1 2 3 & 4 अब देखें 0 की कोई वैल्यू न अब देखें कि एक बात सिंपल सी याद रखें कि जब हम पॉइंट को राइट से लेफ्ट शिफ्ट करेंगे तो पावर पोजटिव आएगी हमने राइट से लेफ्ट की तरफ शिफ्ट किया तो पावर पोजटिव आएगी बट अगर हम पॉइंट को लेफ्ट से राइट के तरफ शिफ्ट करेंगे अगर हमें जो है वो फार इसमपल यहां पे पॉइंट हो यहां शिफ्ट करना पड़ जाए तब यह जो पावर है यह क्या आएगी यह नेगटिव आएगी अब नेगटिव की एक जेंपल करते हैं देखें जरा अब देखें यह दूनों बहुत 5 seconds ठीक है यह बहुत एक बहुत छोटी सी रकम है बहुत कम टाइम है seconds में तो time होगा तो बहुत कम टाइम है बहुत छोटी सी एक value है ठीक है हमें इस value को scientific notation में convert करना है अगर हमें से scientific notation में convert करना है तो वही बात पहला rule पहला rule क्या है scientific notation का कि हमें point को कहां shift करना है first non zero digit के बा चाहिए हमें जो है वो point को first non zero digit के बाद shift करना है इस point को उठा के first non zero digit कौन सा है यहां पे four है zero ना हो ठीक है non zero हो first non zero पहला non zero कौन सा है four है तो देखें हम point को उठा के यहां से कहा shift करेंगे यहां पे shift करेंगे और जब हम point को यहां से उठा के यहां shift करेंगे जितने नमबर आ जाएंगे उतनी पावर बन जाएगी ठीक है जितने सेंटर में नमबर आएंगे जितना हमने पॉइंट को मूव करवाया हमने पॉइंट को यहां से यहां मूव करवाया सेंटर में जितने नमबर आएंगे उतनी पावर बन जाएगी देखिए कितने नमबर आये 1, 2, 3, and 4 भी है, ठीक है हमने पॉइंट को 4 नमबर सक मूव करवाया, तो पावर क्या हो गई 4 हो गई, बट अभी हमने बात की, बट अभी हमने बात की, कि अगर जो है वो हम पॉइंट को राइट से left shift करेंगे, तो हमें जो है वो power positive मिलेगी लेकिन अगर हम जो है वो left से right shift करेंगे तो power हमें क्या मिलेगी, negative मिलेगी तो हमने क्या कर दिया हमने 0.00045 seconds को जो है वो convert कर दिया, किसमें हमने इसको convert कर दिया, जो है वो scientific notation में और ये वाली scientific notation की स्टेंडर्ड फॉर्म है 4.5 इंटू 10 इस पार माइनस 4 अच्छा अब देखें सुटेंट्स के अगेन मैं रुपीट कर देता हूँ बहुत आसान सा मैथड है कि साइटिफिक नोटेशन सिंपल क्या है एक मैथड है जिस मैथड में हम क्या करते हैं हम बहुत बड़ी रकम्स को बहुत बड़ी जो वैल्यूस हैं उनको या फिर बहुत जो छोटी वैल्यूस हैं उनको हम क्या करते हैं हम पावर ओफ 10 में कनवर्ड करते हैं यह बहुत बड़ी वैल्यू थी एक हमने इस वैल्यू को पावर ओफ 10 में यह एक बड़ी value थी हमने इसको जो है वो power of 10 में shift कर दिया यह बहुत चोटी value थी हमने इस चोटी value को भी power of 10 में shift कर दिया करना आप हमने सरफ यह है कि हमने जो point है हमने point को उठा के जो first non zero digit है हमने क्या करना है जो first non zero फस्ट नौन जिरो जो डिजिट है हमने पॉइंट को फस्ट नौन जिरो डिजिट के बाद शिफ्ट कर देना है यहाँ पे जो है वो देखें पॉइंट सब से एंड पे था हमने कहां शिफ्ट करना था फस्ट नौन जिरो के बाद फस्ट नौन जिरो कौन सा है पहला पहला नमबर जो कि 0 ना हो ठीक है पहला नमबर जो कि 0 ना हो 3 है 38 नहीं लगा सकते हैं because हमें मैंने क्या कहा कि 1st के बाद shift करना है 1st 90 के बाद तो 3.84 बन सकता है तो 3.84 के बाद हमने shift कर दिया और center में जितने भी नमबर जातने हैं उतनी power बन जाएगी ठीक है अगें पॉइंट यहां पे था हमने shift कर दिया कहां पे 6.275 यानि के 1st 90 के बाद 1st 906 था यहां पे तो 6.275 इंटू 1,2,3,4 चार नमबर आतने की power जो है वो 4 बन गई अगें इसी तरह because यहां पे हमने left से right move किया है छोटी value से बड़ी value की तरफ move किया है तो जब छोटी से बड़ी value की तरफ जाएंगे तो power जो है वो क्या हो जाएगी negative हो जाएगी से एम यही topic आपके book पे लिखा हुआ है इसको गोर से सुनें गोर से समझें अगर कहीं पे समझ नहीं आती जो है वो आप comment section में पोछ सकते हैं thank you